हलो फ्रेंज मेरा नाम है प्रशान पराशर और ग्लिटन फोटेक की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए क्लिए ले क्या हूँ एसकोजर का एके स्मार्ट रिमोट कंट्रोल स्विच इसके अंदर रिले बेस सर्किट है इसको इंस्टॉल करने के लिए एक्जिस्टिंग वाइरिंग में कोई भी चेंज करने की जुरूत नहीं है इससे चार लाइट्स और एक पंखे को रिमोट से कंट्रोल किया जा सकता है इसके थूँ पंखे की स्पीड को भी कंट्रोल किया जा सकता है स्पीड वन से स्पीड फोर तके कंट्रोल करता है इसके अंदर आठ डिफरेंट सीन्स को सेफ किया जा सकता है और उनको रिमोट से ही कंट्रोल किया जा सकता है और ये एक made in India product है तो बताऊंगा इस वीडियो में इसके बारे में करूंगा इसके unboxing तो चलिए करते हैं कुछ टेक की बाद Glitters Info टेक के साथ तो ये है Glitteril Packing इस Escozer के Smart Remote Control Switch की और ये बहुत ही सुन्दर Matte Finish के अंदर box है इस box के front में switch और remote की photograph है और product का नाम लिखा हुआ है Smart Remote Control for Light and Fan और इसके अंदर दो remote के options बिलते हैं एक basic on-off का remote है और दूसरा on-off के साथ-साथ scenes control करने के लिए भी switch हैं और इसकी back side में इसके कुछ features लिखे हुए हैं जो हमें बताते हैं कि इसके अंदर दो remote के options बिलते हैं कोई humming sound नहीं होती इसका relay based circuit है और इसके through devices को on या off कर सकते हैं remote के through या फिर manually switches के through इसके अंदर fan को on-off किया जा सकता है और इसकी speed को control किया जा सकता है यह highly durable है और इसकी range 40 feet है इसका compact design है यह electricity save करता है और इससे कोई भी appliance on या off किया जा सकता है एक single button press करके इसकी बहुत easy installation है और एक किसी भी existing switchboard में fit हो जाता है और यह एक made in India product है जिस पर पूरे 2 साल की warranty मिलती है और इसका MRP है 1,999 और इसका best buy link नीचे description में दिया हुआ है जहां पे click करके आप इसको बहुत इससे price में purchase कर सकते हैं इस box के अंदर A के warranty card मिलता है A के product description card और इसका circuit diagram card मिलता है A के इसका remote मिलता है और A के मिलता है इसका main unit जो की है smart remote for light and fan तो सबसे पहले इसकी build quality की बात करी जाए तो इस switch completely plastic का बना हुआ है और इसके उपर एक sticker लगा हुआ है जिसके उपर इसका wiring diagram है और यह बताता है कि इस product के उपर हमें 2 साल की warranty मिलती है यह एक made in India product है इस cause of company का यह product है इसकी testing date लिखी हुई है और इसके उपर company का customer care का number और website दी हुई है और इसके दोनों side में wires निकल रही है यह red और black वाली इसकी input wire है और इसके साथ एके infrared sensor लगा हुए है और इसके दूसरी तरफ यह yellow और blue color की wires लगी हुई है यह इसकी output wires है इन wires में light और fan का connection किया जाएगा और इसमें light ही नहीं light के अलावा TV, tube light, LED bulb, CFL bulb कोई भी light appliance connect किया जा सकता है और इसको remote से control किया जा सकता है और इसके साथ यह remote आता है remote भी काफी advanced remote है इसमें बहुत सारे buttons दिये हुए है और इसकोजर की branding है और इसके center में जो दो buttons दिये हुए है इनका use करके इससे connected सभी devices fan या फिर light को एक ही click में off किया जा सकता है या फिर एक ही click में उन सभी devices को on किया जा सकता है और एक scene से दूसरे scene में switch कर सकते है और इनके नीचे इसके switch के साथ connected devices और lights को on और off करने के लिए buttons दिये हुए है और इसके remote में एक है torch भी दिये हुई है जो कि ज़्यादा bright नहीं है बट अंधेरे में काफी helpful रहेगी अब एक बार इस switch को connect करके इसका demo भी आपको देता हूँ तो इस switch के सारे connections हो गए है यहाँ से इसका input current आ रहा है और यहाँ से output connections हैं इसके इस switch के साथ एके CFL bulb अटाच करा है और एके normal bulb अटाच करा है यह normal bulb fan वाले port में अटाच करा है तो जिस तरीके से यह bulb dim होगा या फिर इसकी light बढ़ेगी उसी तरीके से हम fan की speed को control कर सकते हैं तो यह remote है इस remote में जो सबसे अच्छा feature है इसका all on और all off सबसे पहले इसको check करते हैं तो all on प्रेस करते ही यह दोनों bulb से हमारे on हो गए है और ऐसे ही all off से सारे off हो जाते हैं और अब इस remote से जो fan की speed कम जादा होती है उसको check करते हैं इस bulb को dim करकर तो यह f1 प्रेस करेंगे तो bulb on हो जाएगा और जब यह minus प्रेस करेंगे तो इस bulb की brightness कम होती जाएगी और इसी तरीके से fan की speed को कम या जादा करेगा इस तरह में अपनी low speed पर है और प्लस करने के बाद यह speed 2, speed 3 और speed 4 पर आ गया और ऐसे ही यह switch 1 का button प्रेस करते ही switch on है और प्रेस करते ही off है आप यह देखिए कि यह जो इस कॉजर का remote control for light and fan है यह कितना speedly काम कर रहे है बटन प्रेस करते ही switch on प्रेस करते ही off on off on off on off ऐसे fan on off on off on off ऐसे ही all on all off all on all off all on all off यह on off करके मैं आपको यह दिखाना चाहरा था कि यह जो switch है यह कितना speedly और कितना accurately काम करता है आपने देखा हर बात जब बटन प्रेस करा तो इसने command execute करी वो भी correctly और बहुत fastly तो यह जो switch है इसके थुरू एक पंखा और चार light को control किया जा सकता है इसके अंदर relay based circuit है और यह एक highly efficient और time saving product है इसके थुरू 8 अलग-अलग scenes को control किया जा सकता है और इसके अंदर एक inbuilt memory है जो की last state को save करके रखती है यह switch किसी भी existing switchboard के अंदर install हो सकता है और इसको install करने के लिए कोई भी existing wiring में changes करने की ज़रूत नहीं है उसके बावजूत भी यह switch सिरफ 2000 रुपे के price range में आपको मिलता है और अगर आप इसको purchase करने की सोच रही है तो इसका जो best buy link है वो नीचे description में दिया हुए जहाँ पर click करके आप इसको बहुत ही सस्ते price पर purchase कर सकते हैं और मैं ऐसी ही technology और gadgets related videos यह बनाता रहता हूँ अगर आप भी चाहते हैं ऐसी वीडियो जिर्ट देखना तो YouTube के ओपर click on product channel को ज़रू subscribe करें और bell icon प्रेस करके all दबाएं ताकि मेरी बनाई वीडियो की सभी notifications बेले आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी वीडियो में सना करें फिर मिलूँगा आपको एक नई वीडिय या नई गैरिक के था तब तक के लिए goodbye, take care, जय हिन, जय भारत